अगर आपके WhatsApp पर status नहीं लग पा रहा है और इस तरीके से लिखा आ रहा है यहां देख सकते हैं जब आप WhatsApp पर status लगाने की try करते हैं यहां पर तो status नहीं लग रहा है और यह लिखा आ रहा है to send a status update, allow WhatsApp access to your camera, tap settings, permission and turn camera on तो यह message क्यों आता है आपके phone पर और कैसे आप इसको solve कर सकते हैं बहुत ही आसानी से तो वो देखेंगे हम इस वीडियो में कि क्या problem आ रही है और कैसे आप solve कर सकते हैं बहुत ही आसानी से और अपने WhatsApp पर normally आप status लगा सकते हैं तो यहां से आपको end तक वीडियो जरूर देखना है क्योंकि इस वीडियो में हम जो एप permissions होती है उसके बारे में भी समझेगे क्या होती है और कैसे आप इसको off या on जो है अपने phone में हरे के अप के लिए यहां पर बात करें कर सकते हैं बहुत ही आसानी से तो यहां से आपको settings में आ जाना है और फिर यहां से apps के option में आना है apps में यहां पर फिर manage apps का option है और नीचे है एक option permissions का ठीक है तो यहां पर जब आप आते हैं और इसमें फिर आपको जाना है फिर से इस option में permissions के तो आपके phone में जो यहां पर बात करें कुछ features होते हैं अलग अलग जैसे camera, context, files and media, location, microphone यह सारे features को जो है आपके phone की जो apps होती है अगर वो इन features का use होती है तो वो ऐसे यूज नहीं कर सकती है उसके लिए जरूरत होती है आपके app permission की ठीक है तो अगर आपने उस app को उस feature को use करने की new यह permission तो ही वो app इस feature का use जो है यहां पर बात करें कर पाएगी तो यही हुआ है यहां पर WhatsApp के साथ जिसके व और WhatsApp में आने के बाद यहां WhatsApp के लिए आप देख सकते है permissions का option है इसमें आप जो है इसमें आपको वो सारे जो है options मिलेगे जिससे आप देख सकते है कि WhatsApp के लिए जो जो यहां पर option है दो option है अलाउड और not अलाउड यहांने कि यह वाली जो है परमिशन वह अलाउड है और जो नॉट अलाउड पर है वह वह वाटसप के लिए लाउड नहीं है तो उसको आपको उसमें से यह एक है केमरा जो की दोंट अलाउड उपर सेट किया हुआ है तो इसको आपको क्या करना है allow only while using the app क्योंकि वहां प आपको अपर बात करें WhatsApp पर status डालना तो यह आप permission जरूरी है तो यहां से हमने उसको on कर दिया और अब जब हम WhatsApp पर आते हैं तो यहां से इस्टेटस डालना चाहते हैं ठीक है जो भी आपके फोटो आप डालना चाहते हैं या फिल जो यहां से आप इसका यूज़ करके फोटो डाल सकते हैं केमरे का यूज़ करके